हेलो फ्रेंड्स, Python सीखने की सीरीज में मैं उन्नीस आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम जनरेटर्स का सिंटैक्स देखेंगे। यहाँ पे 17 का लेक्चर 3 है। इसका पहले हमने इटरेटर्स और इटरेबल्स को डिटेल में पढ़ रखा था और इससे कुछ जनरेटर से रिलेटेड हमने कुछ थ्योरेटिकल पार्ट भी देखा था और कैसे देखा था कि लिस्ट और जनरेटर्स में क्या अंतर होते हैं। ठीक है, तो एक बात मैं फिर से रिकॉल करा दूं कि आपको लग रहा होगा कि लिस्ट और जनरेटर सेम है। जब मैं जनरेट कराऊंगा जनरेटर्स को तो आपको लगेगा कि लिस्ट और जनरेटर्स बिल्कुल सेम है, लेकिन कब किसका यूज करना है। तो यूज मैंने पिछले वाले लेक्चर में बता रखा था, लेकिन आई होप कि आप समझ पाए हो, लेकिन अगर जिन्होंने ध्यान नहीं दिया हो फिर से वो समझ लें कि मैंने बताया था एक पॉइंट कि आप जनरेटर्स को एक बार भी ट्रेवर्स कर सकते हो, लेकिन लिस्ट को आप बार बार ट्रेवर्स कर सकते हो। तो एग्जैक्टली यही एक पॉइंट है जिसको आप ध्यान में रखना है कि जब आपको डाटा को बार बार रीड करना है, मतलब बार बार उसकी ज़रूरत पड़ सकती है, तो आप लिस्ट में उसे रखेंगे। अगर आपको एक बार ही ज़रूरत पड़ती है तो आप उसे जनरेटर्स में रखेंगे। अब आपको डिसाइड करना है कब जनरेटर्स यूज करना है, कब लिस्ट यूज करना है। ठीक है, दोनों का कॉन्सेप्ट बिल्कुल सेम है, थोड़ा सा और अंतर आ जाता है मेमोरी के रिस्पेक्ट में। जब मेमोरी का यूज होता है तो जनरेटर्स थोड़ा अच्छा हो जाता है in respect to the list, और इसके अलावा जब रैम में जब लिस्ट आता है तो पूरा का पूरा लिस्ट एक बार आ जाता है, लेकिन जनरेटर्स आता है तो उसका एक बार में एक ही एलिमेंट आता है। अब मैं कोड करके दिखाऊंगा कि आखिर जनरेटर्स को कैसे हम बना सकते हैं। इसके पहले मैं लिस्ट को कुछ लिस्ट में कुछ चीज़ें दिखाऊंगा, जैसे कि एक लिस्ट है एल नाम का, और इसमें कुछ लेट से एलिमेंट ऐसे करके हैं, ठीक है, इतने एलिमेंट्स है। अच्छा, अब इसको आप कैसे कैसे आप इसको ट्रैवर्स कर सकते हो? आप सिंपल फॉर लूप लगा के इसको ट्रैवर्स कर सकते हो। तो आप कैसे करोगे? फॉर आई इन रेंज, या रेंज यहाँ पे लगाने की जरूरत नहीं है, for I in L and print I. ठीक है, ये तो यार सिंपल कोड है, हम बार बार इस कोड को कर रहे हैं, तो आई होप कि इतना तो आपको पता होगा कि ये क्या करेगा। तो ये सारे के सारे एलिमेंट्स को प्रिंट कर देगा, बिल्कुल। अच्छा, अब हम ये क्यों जाने? ये इसलिए जाने क्योंकि हम इस चीज़ को रिकॉल करना चाहते हैं कि इटरेटर्स और इटरेबल्स में क्या डिफरेंस है। ये इटरेबल है और ये फॉर लूप जो है इटरेटर में पहले कन्वर्ट करके नेक्स्ट फंक्शन कॉल करके बार बार आपके एलिमेंट्स को प्रिंट कर रहा है। ये हम डिटेल में पढ़ चुके हैं। ठीक है, अच्छा, अब एक और आप प्रोग्राम देखिए, अभी प्रोग्राम देखते जाइए, बाद में इस चीज़ को समाप्त करके बताएंगे कि आखिर हम इन प्रोग्राम्स को क्यों कर रहे थे। ठीक है, एक और प्रोग्राम देखिए, मैंने एक फंक्शन बनाया, डेफ फन नाम का एक फंक्शन बनाया और इसमें जो है एक नंबर पास कर दिया एन। ठीक है, अभी आप प्रोग्राम देखते जाइए, आप समझेंगे धीरे धीरे बातों को, क्योंकि जनरेटर से एक अच्छा टॉपिक है, तो धीरे धीरे बातों को जब आप समाप्त करेंगे तब आपको क्लियरिटी समझ में आएगी कि आखिर मैं इस प्रोग्राम को क्यों कर रहा हूँ, क्या इसका मेन एक्सपेक्ट है इस प्रोग्राम को करने का, ये सारी चीज़ें आप समझेंगे। ठीक है, अभी इस प्रोग्राम को देखते जाइए, for I in range one comma n plus one. ठीक है, तो आई होप कि आप समझ पा रहे हो ये क्या करेगा। ये वन से लेके एन तक जो लूप चलाएगा उसका लिए मैंने ये फॉर लूप रेंज नाम का फंक्शन कॉल किया और one comma n plus one कहने का मतलब ये है कि एन तक चलेगा। ठीक है, अच्छा, प्रिंट आई करा दो, प्रिंट आई मैंने करा दी। अच्छा, अब इसमें मैं क्या पास कर रहा हूँ, इसमें मैं पास कर रहा हूँ कुछ नंबर पास करूँगा, तो इसको कॉल करने के लिए मुझे क्या करना होगा, फन, और इसमें लेट से मैंने टेन पास करा दिया। टेन जब पास कराया तो वन टू टेन तक इसमें प्रिंट होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए वन टू टेन तक प्रिंट हो गया। अच्छा, मैंने इस प्रोग्राम को क्यों कराया, अब जरा समझिए। मैंने इस प्रोग्राम को इसलिए कराया क्योंकि यहीं से अब जनरेटर्स का जो मेन कॉन्सेप्ट है वो यहाँ से जनरेट होगा, मतलब यहाँ से ये जनरेटर्स आप समझना शुरू करेंगे। ये तो यार सिंपल प्रोग्राम था, आप समझ गए, एक फंक्शन है जिसका नाम फन है और ये क्या कर रहा है, एक नंबर एज एन पैरामीटर ले रहा है और इस नंबर तक ये सारे नंबर्स को, नेचुरल नंबर्स को प्रिंट कर रहा है, ठीक है। मतलब दस मैंने पास किया था, वन टू टेन तक ये सारे नंबर्स को प्रिंट कर दिया, ठीक है। इसका काम बस इतना ही है। अच्छा, अब आप जनरेटर्स यहाँ से कैसे बना सकते हैं? जी हाँ, आपको जनरेटर्स बनाना है तो आप सिंपल करिए क्या, आपको जनरेटर्स बनाना है तो आप सिंपल यहाँ यील्ड लिख दीजिए, Y I E L D, yield लिखिए और इसमें आप सिंपल आई पास कर दीजिए। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा जनरेटर हो गया, ठीक है। अच्छा, जब ये जनरेटर हुआ तो ये क्या हो गया हमारा, ये तो हमारा इटरेटर हो गया ना, क्योंकि जनरेटर क्या है, अपने आप में एक इटरेटर है, ठीक है। तो ये कुछ रिटर्न करेंगे, आप डायरेक्टली इसको प्रिंट भी करा सकते हैं। कैसे, तो आप इसमें सिंपल प्रिंट लिख दीजिए और प्रिंट यहाँ पे लिख के यहाँ पे आप ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए और यहाँ पे आप देखते हैं कि ये प्रोग्राम रन हो गया, क्या आउटपुट देता है। तो देखिए ये हमें जनरेटर ऑब्जेक्ट फन, मतलब इसका लोकेशन भी दे रहा है, ठीक है। तो अब फन जो हमारा हो गया वो क्या हो गया, जनरेटर ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है। तो इस बात को मैंने प्रूव भी कर दिया कि ये फन जो है अब जनरेटर हो गया। अच्छा, अब इस फन के एलिमेंट्स को आप कैसे प्रिंट करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी इटरेटर है तो आप इस नेक्स्ट फंक्शन को कॉल कर करके साथ में इसके सारे एलिमेंट्स को आप प्रिंट करा सकते हो, ठीक है। या आप फॉर लूप लगा कर प्रिंट करा सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, इसको सिंपल किसी चीज़ में रिटर्न करा लेता हूँ। लेट से नम नाम के वेरिएबल में इसको मैं रिटर्न कराता हूँ और इस फन को कॉल करता हूँ, फन को लेट से टेन तक कॉल करता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, इस नम को प्रिंट कर लेता हूँ, प्रिंट, और इस नम को मैं प्रिंट कर लेता हूँ। अच्छा, नम को प्रिंट करने से तो कुछ होगा नहीं, आपको फॉर लूप लगाना होगा, या आप ऐसे कर सकते हैं प्रिंट और नेक्स्ट कर दें और इसमें नम पास कर दें, ठीक है। तो ये भी आप कर सकते हैं। या इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, इसके अलावा आप फॉर लूप भी लगा सकते हैं। यहाँ पे पहले तो मैं इसको रन करा के आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे काम कर रहा है। तो देखिए ये वन प्रिंट कर दिया। वन क्यों प्रिंट किया, क्योंकि इसमें वन टू टेन तक नंबर है, ठीक है। और वन टू टेन तक जब नंबर है तो नेक्स्ट फंक्शन करेगा क्या, पहले नंबर को पहले प्रिंट किया, ठीक है, फिर दूसरे नंबर को प्रिंट करेगा, फिर क्या करेगा ये दूसरे नंबर को प्रिंट किया। अच्छा, इसको मैं कट कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, सॉरी कॉपी पेस्ट मैं कर देता हूँ यहाँ से कंट्रोल सी, और यहाँ मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये क्या करेगा, one two three four five, five तक ये प्रिंट कर देगा, ठीक है। नेक्स्ट फंक्शन क्या होता है ये डिटेल में आप पढ़ चुके हैं, आई होप कि इतना समझाने की अब जरूरत नहीं है। अच्छा, अब इसको कुछ और बढ़ाते हैं, जैसे टेन तक प्रिंट करा देते हैं, ये टेन तक प्रिंट हो गया, ठीक है। अब इसको क्या करते हैं, इसको रन करते हैं। देखिए ये टेन तक प्रिंट हो गया, ठीक है, वन टू टेन तक ये प्रिंट हो गया। अच्छा, अब क्या होगा जब हम इस फंक्शन को दोबारा कॉल करेंगे, जरा देखते हैं। तो देखिए लास्ट टाइम जो है ये इसने एरर दे दिया। मैंने पिछले बता रखा था कि अगर आप नंबर ऑफ एलिमेंट से ज़्यादा बार नेक्स्ट फंक्शन कॉल करेंगे तो ये क्या करेगा, ये हमें एरर देगा, ठीक है। तो आप इतना तो समझ गए। इससे क्या हुआ, इस फंक्शन से, इस फंक्शन से एल्ड जब आपने लगाया तो हुआ ये कि ये जो है इटरेटर बन गया, इटरेटर बन गया तो ये इसमें नम जो है इटरेटर बन गया, और नम जो इटरेटर बन गया तो नेक्स्ट फंक्शन से आप डायरेक्टली उसके एलिमेंट्स को एक्सेस कर सकते हैं। या इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, फॉर लूप लगा सकते हैं। कैसे, for I in num, for I in num करिए और प्रिंट आई कर दीजिए, ठीक है, प्रिंट आई कर दीजिए। तो देखिए वन टू टेन तक प्रिंट कर दिया। अच्छा, अब मैंने एक बात बताया था कि आप इस चीज़ को एक बार ही ट्रेवर्स कर सकते हो, मतलब नम को अगर मैं दोबारा ट्रेवर्स करूं, अगर इस फॉर लूप को मैं दोबारा लगाऊं for I in num, for I in num and print I, तो आपके हिसाब से दो बार वन टू टेन तक प्रिंट होना चाहिए, लेकिन देखिए इसमें वन टू टेन तक एक ही बार प्रिंट होगा, ठीक है। क्यों एक ही बार प्रिंट होगा? इसलिए एक ही बार प्रिंट होगा क्योंकि आप जनरेटर को एक ही बार ट्रेवर्स कर सकते हैं। मैंने बता रखा था कि जनरेटर को कभी भी आप एक बार ही ट्रेवर्स कर सकते हैं, क्योंकि थ्योरेटिकल पार्ट जब मैं बता रहा था तो आप गौर किए होंगे तो मैंने इस बात को जरूर बताया था कि आप जनरेटर को एक बार ही ट्रेवर्स कर सकते हैं। लिस्ट का फायदा ये है कि आप लिस्ट को कितने बार भी ट्रेवर्स कर सकते हो, उससे उसमें फर्क नहीं पड़ता। जनरेटर को आप कभी भी एक बार ही ट्रेवर्स कर सकते हो, दोबारा ट्रेवर्स नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये थोड़ा सा फायदा हो जाता है लिस्ट और जनरेटर में, डिफरेंस हो जाता है। और लिस्ट और जनरेटर्स का यूज़ का जो अलग-अलग तरीका होता है ये इसी चीज़ पर निर्भर करता है कि किस डाटा को आप कितना देर तक यूज करना चाहते हैं, ठीक है। तो ये क्या होंगे, एक बार जब आप इसको एक्सेस कर लेंगे तो ये मेमोरी से हमेशा के लिए डिसअपियर हो जाते हैं, मतलब मेमोरी में ये दोबारा नहीं रहते, तो मेमोरी भी आपकी खाली हो जाती है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा आप इन बातों को अगर समाप्त करें तो हुआ ये कि यहाँ पे जो है इसने एक जनरेटर कॉल किया, सॉरी जनरेटर को क्रिएट किया, ये भी जनरेटर बन गया, तो बाय डिफॉल्ट ये इटरेटर बन गया क्योंकि एवरी जनरेटर इज इटरेटर, और इटरेटर को हम नेक्स्ट फंक्शन से भी कॉल कर सकते हैं, या इसके अलावा आप फॉर लूप लगाकर भी इसको एक्सेस कर सकते हो, एक ही बार एक्सेस कर सकते हो, दोबारा एक्सेस करेंगे तो वो नल देगा, ठीक है। अच्छा, बहुत सारे लोग आप में से ये सोच रहे होंगे कि यील्ड जो है एक फंक्शन है। जी नहीं, यील्ड जो है हमारा एक कीवर्ड है। कैसे? तो देखिए ऐसे भी आप कर सकते हो, फंक्शन को आप ऐसा कॉल नहीं कर सकते, फंक्शन को बिना डबल ब्रैकेट्स के आप कॉल ही नहीं कर सकते, ठीक है। तो यील्ड जो है हमारा कीवर्ड है, यील्ड आई लिखने का मतलब ये है कि यील्ड जो है कीवर्ड है और आई के प्रत्येक एलिमेंट्स को वो क्या कर रहा है, जनरेटर में भेजते जा रहा है, ठीक है। तो एक बार इस प्रोग्राम को फिर रन करते हैं तो देखिए मेरे पास आउटपुट में कोई फर्क नहीं पड़ा। तो इस बात पे आप ध्यान रखेंगे, यील्ड जो है हमारा वो कीवर्ड है, ना कि फंक्शन है। आप ऐसा बिल्कुल नहीं सोचिएगा कि वो फंक्शन या मेथड है, बिल्कुल नहीं, उसमें कोई पैरामीटर पास नहीं हो रहा, वो एक सिंपल कीवर्ड है, कीवर्ड है, ठीक है।
आई होप कि आपको कंप्लीट लेक्चर समझ आया हो, क्योंकि इस लेक्चर में हमने जनरेटर्स के सिंटेक्स को भी देखा और जनरेटर को कैसे क्रिएट करते हैं ये चीज़ भी मैंने दिखा दिया, ठीक है। इसके अलावा जनरेटर्स के और भी सारे तरीके हैं क्रिएट करने के लिए, तो ये सारी बातें हम डिटेल में पढ़ेंगे। इसके अलावा हम कुछ एक्सरसाइजेज भी करेंगे इस जनरेटर को समझने के लिए, कि जनरेटर एक बहुत ही अच्छा टॉपिक है और लिस्ट के मुकाबले ये ज़्यादा इफेक्टिव होता है। जब आपको डाटा को ज़्यादा समय तक नहीं रखना होता है तो आप जनरेटर्स का सिंपल यूज कर लेते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जनरेटर्स में अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है, किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत अभी तक हो रही है, तो प्लीज़ ये नंबर मैंने दे रखा है, आप कभी भी किसी भी समय 24/7 आप इस पर कॉल कर सकते हैं या डायरेक्टली आप व्हाट्सअप मैसेज करके अपनी क्वेरी को रिजॉल्व कर सकते हैं। मैं हमेशा आपके लिए यहाँ पे क्वेरी रिजॉल्व कर दूंगा। कभी भी आप मैसेज करें उसके कुछ ही मिनटों में आपको क्वेरी का आंसर मिल जाएगा। तो इसके लिए आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत हो रही है इस फ्री वीडियो लेक्चर में तो आप फील फ्री टू आस्क, कभी भी किसी भी तरह की क्वेरी को आप कभी पूछ सकते हो, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो लेक्चर्स अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों को जरूर बताएं कि अगर Python पढ़ना है आपको तो Coder Brains पे जाइए, Python की ये लेक्चर्स या आप डायरेक्टली लिंक शेयर कर सकते हो, या ज़्यादा आपको मेरा थोड़ा सा और ज़्यादा हेल्प करना है तो आप अपने यूट्यूब या सॉरी आप अपने फेसबुक या इंस्टा आईडी पे भी इस पेज को शेयर कर सकते हो। आई होप कि आप ऐसा करें और ये वीडियो लेक्चर्स देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।